दोस्तों जय हिंद बच्चों, इतिहास का शानदार पेपर हुआ है आपका। चलिए अब फटाफट आपके पेपर का Solution है वो कर लेते हैं बिना कोई समय बिताए हुए। और पहला प्रश्न है वही ABCD वाला प्रश्न, खंड ए। प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का स्थल बनावली निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर ए हरियाणा में स्थित है। दूसरा प्रश्न, किस राज्य को प्राचीन काल में मगध कहा जाता था? तो ब आ जाएगा दूसरे में बिहार। तीसरा प्रश्न है, हस्तिनापुर का उत्खनन कार्य किस पुरातत्ववेत्ता द्वारा किया गया? और सही उत्तर है बीबी लाल, यानी तीसरे का सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह कहाँ स्थित है? ऑप्शन the यानी दिल्ली इसका सही हो जाएगा। पांचवें की बात करें, हम्पी को राष्ट्रीय स्थल के रूप में मान्यता कब मिली? तो वो है ए यानी 1976, पहला ही ऑप्शन सही है। अगला बात करें, आपका छठा प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य में सेना प्रमुखों को क्या कहा जाता था? तो सही उत्तर है ब नायक कहा जाता था। सातवां प्रश्न है, आईने अकबरी पुस्तक का लेखक कौन था? अच्छे से याद है सबको, अबुल फजल, पहला ही ऑप्शन हो गया। अगला प्रश्न है, मुगल वंश का अंतिम शासक कौन था? ब बहादुर शाह जफर। उसके बाद अगला प्रश्न है, अंग्रेजों द्वारा अवध का अधिग्रहण किस वर्ष किया गया? तो 1856, यानी सही ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अब है जी 10वां, प्रांतीय संसदों के गठन के लिए पहली बार चुनाव कब करवाए गए थे? तो 1937 में, the option. उसके बाद में प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो BR Ambedkar साहब, पहला ही ऑप्शन हो गया भाई। 11 हो गए। 12वां है, रॉयल इंडियन नेवी के सिपाहियों का विद्रोह कब हुआ था? तो ब ऑप्शन 1946 में हुआ। तो ये हो गया आपके पहला प्रश्न कंप्लीट। अब बढ़ते हैं रिक्त स्थानों की तरफ। चाणक्य मौर्य शासक खालिस्तान के मंत्री थे, तो उत्तर आ जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य। और बताऊं, ये जो रिक्त स्थान है ये आपके पाठ दूसरा और page no 2 से लिया गया है। उसके बाद में दूसरा प्रश्न देखिएगा, रिक्त स्थान वाला है, क्या शक शासक रुद्रदामन द्वारा खालिस्तान सरोवर का जीर्णोद्धार करवाया गया? तो इसका उत्तर हो जाएगा सुदर्शन, सुदर्शन सरोवर झील का निर्माण करवाया गया था। और ये आपके लेसन 2 page no 38 से ये रिक्त स्थान है वो लिया गया है। अगला प्रश्न है इब्न बतूता के यात्रा वृतांत का नाम, और वो है रिहला, रिहला। और पेज 118 लेसन नंबर 5 से लिया गया है। आपने देखा पेपर की, बोर्ड के पेपर की खूबसूरती देखते जा रहे हो ना भी। पेपर जिस बच्चे ने पाठ्य पुस्तक को अच्छे से तैयार किया है, मैं हमेशा कहता हूं बुरा मत मानिएगा भी, पासबुकों में क्या रखा है, पासबुक में इतना बकवास, इतना कुछ पढ़ते हो, इससे बढ़िया है किताब को बस 2 बार पढ़ लो अच्छे से, और कितना बड़ा फ़ायदा मिलता है। ऐसी की ऐसी लाइनें उठकर आ रही है और पेपर में वो लाइनें बता रहा हूँ भी, पेपर कभी भी पासबुक से तैयार नहीं होता। काश हमारे राजस्थान के बच्चे इस पासबुक के जंजाल से बाहर आ जाए और पाठ्य पुस्तकों से प्रेम कर ले। अगला प्रश्न है शेख निजामुद्दीन औलिया के अनुयायी उन्हें क्या कहकर संबोधित करते थे? बहुत प्यारा प्रश्न, और उसका नाम है सुल्तान उल मशेख, सुल्तान उल मशेख कहकर संबोधित करते थे। और आपको बताऊं ये लाइन है आपके लेसन 6 से, page no 158 से लिया गया है। 158 नंबर पेज की लास्ट लाइन है, वहां से ये प्रश्न उठाया गया है। अगला पांचवा है 1756 में बंगाल के नवाब खालिस्तान ने कलकत्ता पर हमला किया, तो किसने किया? अभी सिराजुद्दौला ने, सिराजुद्दौला ने किया। और ये जो है आपका लेसन 12 और पेज संख्या 334 से ये लाइन है वो उठाई गई है। चलिए बात करते हैं छोटे प्रश्नों की। और पहला है तीसरे का पहला, कैबिनेट मिशन को भारत क्यों भेजा गया? ये जो आपका प्रश्न है ये लेसन 13 से और page no 364 से लिया गया है। भी कैबिनेट मिशन कांग्रेस और मुस्लिम लीग को संघीय व्यवस्था पर राजी करना, जिससे भारत के भीतर प्रांतों को सीमित स्वायत्तता है वो दी जा सके, इस उद्देश्य से भेजा गया था। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने दलित जातियों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग का विरोध क्यों किया गया? ये जो आपका दूसरा प्रश्न है ये लेसन 15 से पेज संख्या 422 से लिया गया है भी, क्योंकि ऐसा करने से ये समुदाय है वो से समुदाय से कट जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 356 में किस बात का प्रावधान किया गया है? तो आपको पता है राष्ट्रपति शासन का। ये आपके लेसन 15 page no 423 के ऊपर से ये लाइन है वो उठाई गई है।
अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान निर्माण में किन दो प्रशासनिक अधिकारियों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है? ये जो प्रश्न है आपका लेसन 15 पेज संख्या 409 से लिया गया है और इसमें नाम आता है BN Rao और SN Mukherjee का नाम है वो आता है। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता के निवासियों के लिए सेल खड़ी पत्थर की क्या उपयोगिता है? ये पहले ही पाठ के पहले ही पेज से लिया गया है। भी सेल खड़ी का पत्थर मोहर बनाने में जो उपयोग है वो किया जाता है। अगला प्रश्न है छठा, क्या 1920 के दशक में भारत में सांप्रदायिक जो तनाव थे उसके कोई दो कारण हैं वो बताने हैं। तो ये आपका लेसन 14 और page no 383 से लिया गया है। अगला है प्रयाग प्रशस्ति की रचना किस भाषा में की गई थी? तो ये आपको पता है संस्कृत भाषा में की गई थी। ये लेसन 2 और page no 37 से लिया गया है। उसके बाद में प्रश्न है कि नया नार कौन थे? तो नया नार कौन थे? शिव भक्त थे भी, और ये आपके लेसन 6 और पेज संख्या 143 143 से लिया गया है। अगला प्रश्न है तालीकोटा के युद्ध का अन्य नाम क्या था? राक्षस तागड़ी, राक्षस तागड़ी नाम था भी, और ये आपके लेसन नंबर 7 और पेज 173 से लिया गया है। ये पेज संख्या मैं पाठ्य पुस्तक की बता रहा हूँ जहां से पेपर बनता है। एशियाटिक सोसाइटी द्वारा बंगाल की स्थापना है वो किसने की थी? तो ये लेसन 9 से और page no 223 से ये प्रश्न लिया गया है। विलियम जोन्स का नाम इसमें मिलता है। गेटवे ऑफ इंडिया किस स्थापत्य शैली का उदाहरण है? यह आपका लेसन 11 और पेज संख्या 342 से लिया गया और परंपरागत गुजराती शैली है वो इसका आंसर है। अगला प्रश्न है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? यह प्रश्न लेसन 13 और पेज 350 से लिया गया है और 1919 के अंदर ये घटना है वो घटित हुई थी। अगला प्रश्न है अब अपना खंड ब का। खंड ब में है भाई अब आगे आपके दो दो नंबर वाले प्रश्न आगे, तो इसको हम आपको बता देता हूं कौन सा कहां से लिया गया है। प्राचीन काल में चांडाल कौन थे? चौथा प्रश्न है, ये लेसन 3 और पेज 66 से लिया गया है। बौद्ध धर्म वाला पांचवा जो प्रश्न है ये लेसन 4 और पेज संख्या 91 से लिया गया है। आगे बात करें छठा जो प्रश्न है पंच महाव्रत वाला जो प्रश्न है ये लेसन 4 और पेज संख्या 88 से लिया गया है। स्तूप की परिभाषा की बात करें तो लेसन 4 और पेज संख्या 95 से लिया गया है। उसके बाद में बर्नियर वाला जो प्रश्न है इसकी बात करूं तो ये लेसन 5 और पेज संख्या 134 से लिया गया है। इब्न बतूता से मोहम्मद बिन तुगलक की जिम्मेदारी वाला लेसन 5 और पेज संख्या 118 से ये लिया गया है। आपको साथ में ये भी बता दूं, अब कल आपको मैं ज्योग्राफी की जो ओरिजिनल आंसर की है भी किस प्रकार से आती है और जांची जाएगी उसका वीडियो भी बना के आपको बता दूंगा। वैसे आपको मैंने सब कुछ बता रखा है भी किस पेज से कैसे प्रश्न आए हैं, सारी चीज़ें। 10वां जो प्रश्न है कृष्णदेव की विजय, ये आपका लेसन 7 और पेज संख्या 173 से लिया गया है। और मंजिल आबादी और सिपह आबादी से आप क्या समझते हैं, ये लेसन 8 और पेज संख्या 218 से लिया गया है। भी ऐसी लाइनें की लाइनें दे रखी है जी, अगर आपने पाठ्यपुस्तक पढ़ी है जिस किसी भी बच्चे ने। अकबर के शासनकाल में भूमि का वर्गीकरण कितने भागों में किया गया है, किन्हीं दो का उल्लेख कीजिए। इस प्रश्न की अगर बात करूं तो ये लेसन 8 और पेज संख्या 214 से लिया गया है। अबुल फजल की हत्या कब और किसने की थी, ये लेसन 9 पर और पेज संख्या 231 पर आपको ये प्रश्न मिलता है। अगला प्रश्न है 14वां के इस्तमरारी बंदोबस्त के संबंध में सूर्यास्त कानून है वो क्या था उसके बारे में बताना था। तो ये जो प्रश्न आपका लिया गया है ये लेसन 10 से और पेज संख्या 260 है वहां से लिया गया है। अभी सूर्यास्त विधि के अनुसार यदि निश्चित तारीख को सूर्यास्त होने तक भुगतान नहीं होता तो जमींदार को वो नीलाम है वो किया जा सकता है। अगला प्रश्न था अभी संताल विद्रोह के दो कारण बताने थे, ये भी लेसन 10 और पेज संख्या 272 से लिया गया है। जिस जमीन को साफ किया उस पर सरकार भारी कर लगा रही थी, जमींदारों का है वो नियंत्रण है वो बढ़ रहा था। इस प्रकार की बात लिखनी। अगला प्रश्न है मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन के प्रस्तावों को अस्वीकार है वो क्यों किया, ये लेसन 14 और पेज संख्या 389 से लिया गया है। ये 16वां प्रश्न भी मुस्लिम लीग की मांग थी कि उनके पास भविष्य के संघ में अलग होने का अधिकार है वो होना चाहिए, यही कैबिनेट वाली जो बात थी। खंड सह की ओर बात करें तो अब 3-3 नंबर वाले प्रश्न हैं। भी सिद्ध कीजिए कि औपनिवेशिक शहर नए शासकों की वाणिज्यिक संस्कृति को प्रतिबिंबित कर रहे थे। पहले तो चैप्टर बता दूं, लेसन 11 से पेज संख्या 325 से लिया गया है। आप देखेंगे ना इस 325 के दूसरा पेरा और टॉपिक है 3.2, उसकी पहली लाइन ही को प्रश्न बनाकर यहाँ पर दिया गया है। आप देख सकते हो अपनी पाठ्यपुस्तक में अगर उपलब्ध है तो। 1857 के विद्रोह में मौलवी अहमदुल्ला शाह के योगदान का उल्लेख कीजिए, ये आपके लेसन 11 और पेज संख्या 293 और उसके आसपास का है मैटर, वहां से लिया गया है। अगला प्रश्न है कबीर के मुख्य जो उपदेश हैं उनके बारे में बताना है, तो ये लेसन 6 से और पेज संख्या 166 से लिया गया है। मैगस्थनीज द्वारा उल्लेखित मौर्यकालीन शासन प्रशासन का उल्लेख करना है, ये लेसन 2 और पेज संख्या 34 से लिया गया है। खंड द बड़े प्रश्नों की बात करें तो सिंधु घाटी सभ्यता के गृह स्थापत्य पर प्रकाश डालिए, तो ये पहला ही पार्ट है और पेज संख्या 7 से लिया गया है। अथवा वाला है विशाल स्नानागार की बनावट और महत्व का है, तो ये भी पहले ही पार्ट का है और पेज संख्या 8 से लिया गया है ये प्रश्न। आप थोड़ा बहुत वहां देखकर अपने उत्तर की जांच कर सकते हो। और एक चीज़ और बता दूं, आप ये नहीं है अभी एज it is आप लिखेंगे तभी मार्क्स मिलेंगे। प्रश्न की भाषा के अनुसार जो मेन मेन तथ्य अगर आपने लिख दिया है तब भी आपको मार्क्स हैं वो मिल जाएंगे। 22वां असहयोग आंदोलन का मूल्यांकन कीजिए, ये आपके लेसन 13 पेज संख्या 349, 50, 51 है, वहां से आपको मेन मेन चीजें लिखनी है। फिर अथवा में सिद्ध कीजिए स्वतंत्रता के बाद के महीने महात्मा गांधी के जीवन का श्रेष्ठतम क्षण था। इसका मतलब ये एक लाइन उठाई गई है, तो बता दूं लेसन 13 में पेज संख्या 365 के ऊपर आप देखोगे तो तीसरे पेरे की पहली ही लाइन है ये, और उसको प्रश्न के रूप में है वो यहाँ पूछ ली गई है। आगे मानचित्र की बात करें तो लास्ट में मानचित्र है, ये दो मानचित्र के प्रश्न थे, दोनों में से कोई एक करना था। और बता दूं ये दोनों ही आपकी पाठ्य पुस्तक 305 के पेज संख्या 305 से लेसन 11 से लिया गया है और लेसन 11 का ये दूसरा ही मैप है। अथवा और ऊपर दोनों वाले प्रश्नों की जो 10 लोकेशन है, ये 10 की 10 है वो उसी से वहां से उठाई गई है। तो कुल मिलाकर पेपर बहुत ही प्यारा स्टैंडर्ड के क्वेश्चन थे, एक दो क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा मुझे प्यारे लगे और उन बच्चों को एक दो प्रश्नों की दिक्कत आ सकती है जिन बच्चों ने पाठ्य पुस्तक से पेपर की तैयारी है वो नहीं की, बल्कि वही पास बुक्स और इम्पोर्टेंट के चक्कर में रहे उनको। लेकिन जिन बच्चों ने पाठ्य पुस्तक अवश्य रीड की है उनको जरूर यहाँ फायदा मिला है। लेकिन फिर भी एक चीज़ बताऊं, पेपर इतना अच्छा है भी 90+ तो अगर आपने किसी भी जगह से कैसे भी तैयारी की है तो आराम से बन रहे हैं, तो बहुत अच्छा हुआ है। अब ज़्यादा उसमें सोचने की कोई आवश्यकता नहीं है, आगे बढ़ते हैं। आप में से जिन बच्चों का Political Science का पेपर है और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका हिंदी लिटरेचर का पेपर है, कंटिन्यू रहिएगा। छोटी मोटी इधर उधर कुछ रह गया है तो क्या सोचना है, अब आगे बढ़ो, आगे के बारे में सोचो। जो बीत गया वो पास्ट है, अब जो जी रहे हो प्रेजेंट है, बस आगे बढ़ते रहो, प्रेजेंट का आनंद लो अच्छे से। और ऑल the best आने वाले एग्जाम के लिए। और Political Science के लिए कंटिन्यू क्लास है वो आपको यहाँ पर मिलती रहेगी और साथ में और भी आगे पीटीटी, बीएसटीसी और उनके बारे में भी हम बात करते रहेंगे। चलिएगा फिर मिलते हैं, तब तक जय हिंद, जय भारत।